तो आज पिछले tutorial में मैंने आपको ये वेब पेज बनाकर दिखाया था और आज मैं जो करके दिखाने वाला हूं वो ये है। देखिए इस तरह के, देखिए ये जो आइकन्स हैं, आइकन्स देख रहे हैं आप, ये वाले आइकन्स, तो ये आइकन्स कैसे लगाए जाएंगे, ठीक है। देखो कितना खूबसूरत हो रहा है ना, आइकन से खूबसूरती बढ़ गई। देखो यहाँ पर बिना आइकन के है, लेकिन जैसे ही आइकन पे गए तो इससे देखिए यूजर रीडेबिलिटी और खूबसूरती दोनों बढ़ गई। तो आइए कैसे लगाते हैं font awesome को, हम करते हैं शुरू। तो देखिए सबसे पहले मुझे देखना होगा कि इंटरनेट चल रहा है कि नहीं चल रहा, ठीक है। तो आप यहां पर चलते हैं और देखते हैं जाकर, देखो कनेक्टेड है, इंटरनेट चल रहा है। तो आप खोल लीजिए एक वेब ब्राउजर। तो अब यहां पर जाइए और वेब ब्राउजर खोल लीजिए। वेब ब्राउजर में जाने के बाद मैंने गूगल क्रोम खोल लिया और यहां पर लिख दीजिए font awesome. जैसे लिखेंगे आप font awesome, तो देखिए font awesome गूगल पे सर्च करते ही पहला वाला लिंक जो मिलेगा आपको font awesome की साइट का मिलेगा। इस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए यहां पर नीचे डाउनलोड का बटन है, डाउनलोड, तो इस पर आप डाउनलोड के लिंक पर क्लिक कर दीजिए। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद में फिर ये खुलेगा। देखो यहां पर फ्री फॉर वेब और फ्री फॉर डेस्कटॉप, तो आप क्या कर दीजिए फ्री फॉर वेब। जैसे आप फ्री फॉर वेब पे क्लिक करेंगे, ये देखिए डाउनलोडिंग के लिए ये फाइल आ गई और इस पर स्टार्ट डाउनलोड कर दीजिए, क्योंकि मैं इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर यूज कर रहा हूं। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे ये डाउनलोड हो गया होगा। देखिए इस पर आप क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद यहाँ आइए देखिए, और ये देखिए इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर मेरा ये खुला हुआ है। देखो आईडीएम को खोलने के बाद देखिए यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है। राइट क्लिक कीजिए इसके ऊपर और यहाँ से ओपन फोल्डर कर दीजिए। ओपन फोल्डर में जाने के बाद देखो ये फोल्डर में पहुंच गया। यहाँ पर आप इसे एक्सट्रैक्ट कीजिए। हम इसे एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। एक्सट्रैक्ट करने के बाद देखिए ये फोल्डर बन जाएगा, ठीक है। और इस फोल्डर को डबल क्लिक करके खोलिए आप। देखिए यहां पर जाइए और इसमें देखिए सबसे पहले क्या है, देखो एक फोल्डर मिलेगा आपको वेब फॉन्ट्स। तो आप वेब फॉन्ट्स को आप इसे कॉपी कर लीजिए, क्योंकि सारे आइकन इसी के अंदर है। आप इसको कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद जहां पर आपका फोल्डर है वहां आप चले जाइए। देखिए यहां पर ये फोल्डर है जहां मैं फाइल बना रहा हूं वहां पर, और जहां html की फाइल है, जहां पर css इमेजेस के फोल्डर पड़े हैं, वहीं पर इसको भी पेस्ट कर दीजिए। ये फोल्डर हमने पेस्ट कर दिया। इसके बाद हम वापस वहीं चलते हैं देखिए, और इसमें देखिए css का फोल्डर मिलेगा एक css का। तो css के फोल्डर में बहुत सारी फाइलें हैं, इसमें से आपने एक फाइल लेनी है all.css। तो आपने इसको कॉपी करें यहां से, और कॉपी करने के बाद में अब आप वहां जाइए और css के फोल्डर में इसको डाल दीजिए। css के फोल्डर अपनी फाइल में जहां आपकी फाइल है html, उसके बराबर में css का फोल्डर है, उसके अंदर आप इसे डाल दीजिए जहां हमारी css ऑलरेडी पहले से बनी हुई है। तो हमने यहां पर all.css नाम की एक और css फाइल डाल दी। अब क्या करते हैं, हम उस इसको हम खोल लेते हैं। राइट क्लिक करें अपनी html फाइल को और सबलाइम में मैंने खोल लिया। मैं अभी सबलाइम टेक्स्ट एडिटर यूज कर रहा हूं, यहां पर मैंने खोल लिया। अब देखो जैसे मैंने ये लिंक किया था main.css, ऐसे ही वो फाइल भी मुझे लिंक करनी होगी all.css। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूं पूरे को ऐसे ही, और कॉपी करने के बाद ये नीचे पेस्ट करता हूं ऐसे, और यहां पर सिर्फ एड्रेस चेंज कर रहा हूं, इसका मतलब नाम चेंज कर रहा हूं, सिर्फ मैं करता हूं all.css, ये मैंने कर दिया। अब इतना करने के बाद इसको सेव कर लीजिए और राइट क्लिक करके इसको ब्राउजर में खोल लीजिए। देखिए ब्राउजर में खुल गया। अभी देखो कोई आइकन नहीं है। अब हम क्या करते हैं, तो देखिए इसके बाद दोबारा से font awesome की साइट पे जाना पड़ेगा। तो हम इस पर दूसरी टैब में खोल लेता हूं यहां पर font awesome.
मैंने font awesome की साइट खोल ली, देखिए यहाँ पर, और font awesome की साइट खोलने के बाद में अब क्या करना है, यहाँ पर सर्च करना है होम। मैंने होम को सर्च किया और देखिए होम सर्च करने के बाद में देखिए बहुत सारे आइकन्स आ जाएंगे होम के। तो देखो ये मेरे, मुझे जो अच्छा लगता है वो ये आइकन है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ यूजर होम, और इस पर क्लिक करने के बाद में अब देखिए यहाँ पर आपको ये देखो पूरा खुल गया। और खुलने के बाद में आप देखिए ये देखो यहाँ पर जब आप जाएंगे ऊपर तो देखो यहाँ है कॉपी html, तो इस पर आप एक बार क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे तो html का जो लिंक है वो कॉपी हो जाएगा। तो यहाँ पर ये कॉपी हो गया। अब आप कॉपी होने के बाद अब आप वापस आइए यहाँ पर और होम से पहले, होम से पहले यहाँ पर इसे पेस्ट कर दीजिए इस लिंक को, बस स्पेस दे दीजिए। देखिए इसमें class F A S, F A, house और यूजर, ये देखो पूरी एक क्लासेस है इसकी बनी हुई पूरी, ये यहाँ से यहाँ तक आई में, और देखो ये मिल गया हमें। अब हम इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद वहां चलते हैं जहां पर हमने ये, जो हमारी रिजल्ट है हमारा, वहां चलते हैं। और देखो यहां पर जाने के बाद जैसे ही रिफ्रेश करेंगे तो देखो ये आइकन होम पर आइकन आ गया, देखिए आ गया। ऐसी आप न्यूज का, कॉन्टैक्ट का, सबका ले सकते हैं। अब मैं जल्दी जल्दी देखो आप सबको सबके आइकन लेकर दिखाता हूं। आप चलते हैं वापस, देखिए यहां पर गए और वापस पीछे आए, यहां पर सर्च करते हैं। देखिए न्यूज, न्यूज जैसी हमने सर्च की तो यहाँ पर जैसे हमने न्यूज सर्च की देखो ये आइकन आ गए हमें न्यूज के, हमने इस पर क्लिक किया न्यूज के आइकन पर। देखिए न्यूज के आइकन पर हमने क्लिक किया, वापस वहां आ गए और देखो हमने इस पर फिर से क्लिक किया, ये कॉपी हो गया। और कॉपी होने के बाद हम चलते हैं सबलाइम में। सबलाइम में जाने के बाद हम यहाँ पर जाते हैं और देखो फिर से वापस न्यूज़ पे हम न्यूज़ के आगे इसको पेस्ट कर देते हैं। अब हम वापस फिर आते हैं यहाँ पर और फिर पीछे चलते हैं और अब की बार हम कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर देते हैं, कॉन्टैक्ट लिख देते हैं, कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट लिखा तो कॉन्टैक्ट के आइकन आ जाएंगे। देखिए यहाँ पर मैंने ये वाला आइकन ले लिया, ये ले लिया पहला वाला, और लेने के बाद में फिर से मैं वही कॉपी करता हूँ। देखिए यहाँ से मैंने कॉपी किया और फिर सबलाइम में चले और देखो यहाँ पर कॉन्टैक्ट के आगे हमने इसको पेस्ट कर दिया ऐसे। और इसके बाद देखो सर्च है तो इनपुट टाइप टेक्स्ट सर्च यहाँ पर हमें डालना है। तो सर्च के लिए हम वापस वापस वहीं जाते हैं और यहाँ पर हम सर्च पे क्लिक करते हैं, S E A R C H search, search में गए और देखो इस पर क्लिक किया और जाने के बाद देखो सर्च के आइकन हमें मिल जाते हैं। और देखो यहाँ पर मिला सर्च के आइकन और वापस हम सबलाइम में गए और यहाँ पर हमने इनपुट से पहले ये सर्च को डाल दिया ऐसे। अब हम इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद चलते हैं वहां पर रिजल्ट यहाँ जाते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये आइकन्स आ गए, लेकिन ये वाला आइकन सर्च का आइकन नहीं आया, ये ब्लैक कलर का छोटा सा है, तो इसके लिए थोड़ी css करनी होगी। तो चलते हैं वहां पर, चलिए। और इसकी क्लास है एफ ए डॉट सर्च। देखो एक क्लास ये है, एक एफ ए एस है और आई ये है। और अब हम css खोलते हैं, css में चलते हैं। यहाँ से css खोल ली हमने, देखो css जो अपनी मैन डॉट css थी वो खोल ली। और यहाँ पर जाने के बाद में हम नीचे यहाँ लिख देते हैं dot S E A R C S search और एफ ए पहले आई dot F A dash S E A R C S search. ये देखो मैंने जो नाम डाला है एफ ए डॉट सर्च, ये देखो इसी की क्लास है एफ ए डॉट सर्च, देखिए ये वाली जो मैंने यहाँ पर डाल दी। अब इसमें हम देखो कलर करते हैं, कलर, कलर हमने कर दिया हैश एफ एफ एफ, तीन बार हमने सेव किया और यहाँ जाकर देखते हैं, रिफ्रेश करते हैं, देखो कलर वाइट हो गया। अब इसकी थोड़ी हैंडलिंग कर लेते हैं। हैंडलिंग करने के बाद यहाँ पर क्या करते हैं, देखो फॉन्ट साइज, फॉन्ट साइज हम डाल देते हैं इसका अट्ठारह, फॉन्ट साइज सेव करें, रिफ्रेश करके देखें, देखो थोड़ा सा बड़ा हो गया। और थोड़ा मार्जिन कर देते हैं, हम मार्जिन कर देते हैं इसमें फाइव पिक्सल, टॉप से फाइव पिक्सल, राइट से ट्वेंटी पिक्सल और बॉटम से ज़ीरो पिक्सल और लेफ्ट से भी ज़ीरो पिक्सल। सेव करें, इधर चल के रिफ्रेश करें तो देखो ये थोड़ा दूर आ गया। तो इसमें थोड़ा पास में चाहिए तो मुझे इसका टेन पिक्सल, यहाँ से मैं टेन पिक्सल कर देता हूँ, टेन पिक्सल सेव करें, यहाँ जाएं, रिफ्रेश करें, अब ठीक है। तो इसके बाद देखो यहाँ पर आइकन लगाने हैं इसमें, तो इसके आइकन लगाने के लिए भी हम वही करते हैं सेम। यहाँ जाने के बाद हम सर्च करते हैं, देखो यहाँ पर सर्च कर लेते हैं नेचर, तो देखो नेचर का आइकन हम सर्च कर लेते हैं। तो देखिए नेचर, ये लीफ आ गई, मैंने ये लीफ ले लेता हूँ, देखिए यहाँ पर, और इसके बाद मैं इसे यहाँ से कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद चलते हैं सबलाइम में। सबलाइम में जाने के बाद देखिए इससे पहले यहाँ पर हम इसे डाल देते हैं, यहाँ पर सेव कंट्रोल we paste किया आर्टिकल के अंदर और हमने ये ऐसे डाल दिया। अब देखो सेव करें, सेव करने के बाद जब यहाँ रिफ्रेश करेंगे, जाकर देखेंगे यहाँ पर, तो देखो ये लीफ आ तो गई लेकिन बहुत छोटी है। इस लीफ को थोड़ा बड़ा करना है तो इसको मैं सबको एक साथ बड़ा कर दूंगा। पहले मैं सारी डाल देता हूँ, नेचर और फ्यूचर डाल देता हूँ, है ना। तो हम चलते हैं, तो अब यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर सर्च करते हैं जी nature, N A T U R E nature. और नेचर में जाने के बाद में यहाँ पर, यहाँ पर ये, ये है, इसको आप क्लिक कर दीजिए। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर चलते हैं, इसको क्लिक करते हैं ऐसे। जाने के बाद हम यहाँ चलते हैं और देखो इसमें यहाँ पर इसे डाल देते हैं पेस्ट, तो ये नेचर हो गया। सेव किया, यहाँ पर जाएं, रिफ्रेश करें, देखो ये भी आ गया। अब इसके बाद फ्यूचर, तो फ्यूचर में मैं चाइल्ड का फोटो डाल देता हूँ। तो चलो यहाँ चलते हैं बैक, और यहाँ पर आप डाल देते हैं C H I L D child, child डालें तो चाइल्ड में जाकर देखो चाइल्ड ले लें, देखो ये चाइल्ड ले ली, ये वाला हो गया चाइल्ड, इसको ले लेता हूँ मैं। और इसके बाद यहाँ से इसे क्लिक करें, देखो ये कॉपी, और इसके बाद हमने यहाँ पर डाल दिया, पेस्ट किया, तो देखो सेव किया, रिफ्रेश किया, तो देखो ये भी आ गया, देखो फीचर। अब इसका साइज मुझे बड़ा करना है, तो इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए हम यहाँ पर चलते हैं css में, और css में जाने के बाद में हम आर्टिकल के नीचे यहाँ पर एक और बना लेते हैं आर्टिकल। आर्टिकल के अंदर आई लिखिए डॉट और एफ ए एस, देखो सबका एक ही होगा। देखो मैं दिखाता हूँ आपको, यहाँ पर चलें, देखो ये एफ ए एस सभी में है, ये तो चेंज है नाम, लेकिन ये एफ ए एस जो नाम है ये सब में एक जैसा है। तो इसको हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर डालते हैं F A S, F A S, और इसके बाद हम इसमें फॉन्ट साइज इसका कर देते हैं चेंज, font साइज और हमने कर दिया 100 पिक्सल, 100 पिक्सल फॉन्ट साइज कर दिया, सेव किया, यहाँ पर आकर रिफ्रेश करें तो गाइस देखिए ये बढ़ गया आइकन का साइज 100 पिक्सल। तो गाइस जैसे फॉन्ट का साइज बढ़ता है पिक्सल में, वैसे ही इसका साइज बढ़ गया। इसका साइज कितना भी बढ़ा लें आप, इसके पिक्सल्स नहीं फटते, क्योंकि स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक है। तो गाइस ये था font awesome. Font awesome की वजह से हमारी वेबसाइट में चार चांद लग जाते हैं। तो गाइस कैसा लगा आपको tutorial? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइस कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। और गाइस अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में, तब तक के लिए take care and bye bye.